हेलो दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। Myself CA Vishal Bhattad, founder and director of Vsmart Academy, और मैं इंटर और फाइनल लेवल पे इनडायरेक्ट Taxation, जिसे आप GST के नाम से जानते हो, ये सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। First of all many many congratulation to all of those who have successfully cleared CA exam और वो CA Inter में आ चुके हैं। सो दोस्तों, यस, आपने सीए एग्जाम का पहला पड़ाव कंप्लीट कर दिया है। ऐसी मेहनत के साथ और ऐसी लगन के साथ आपको इंटर और फाइनल पढ़ना है और सीए बनना है, अपना ड्रीम आपको अचीव करना है। सो दोस्तों, आ, चलो रिजल्ट लग गया, अब आपने चिल भी कर लिया, अब CA Inter की प्लानिंग हो जाए, क्योंकि आपके पास नवंबर 22 एग्जाम के लिए 8 महीने बचे हैं। और आप एक, आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहता हूँ कि CA course, CA Inter course related complete information के लिए हमने एक वीडियो अपलोड किया है हमारे YouTube channel Vsmart Academy पे, वो जाके जरूर देखिएगा, आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी CA Inter कोर्स से रिलेटेड, आपने क्लासेस कैसे करनी चाहिए, आपकी स्टडी प्लानिंग कैसे करनी चाहिए, क्लासेस करते हुए कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन उस वीडियो में दीजिए, दी गई है। तो इमीडिएटली अभी सब्सक्राइब कीजिएगा सीए, अभी सब्सक्राइब कीजिएगा हमारा YouTube channel Vsmart Academy और वो सारी जानकारी जरूर देखिएगा, एंड तक पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए अब दोस्तों मैं आपको GST ये सब्जेक्ट के बारे में बताना चाहूंगा। <clears throat> CA Inter में टैक्सेशन आपका पेपर 4 होता है जो 100 मार्क्स का होता है। इसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स जिसमें इनकम टैक्स कवर किया जाता है जो 60 मार्क्स का होता है, और GST जिसमें इनडायरेक्ट टैक्स में GST जिस वो 40 मार्क्स का होता है। दोनों सिलेबस बहुत वास्ट है, पर यहाँ दोनों भी मिलाकर 100 मार्क्स हमारे इंस्टीट्यूट ने आपको दिए हैं। लेकिन इनकम टैक्स और GST ऑफिस में बहुत काम आता है, स्पेशली जब आप सीए बन जाते हो। लेकिन अभी जैसे ही आप कोई एक ग्रुप पास कर लेते हो CA Inter का, तो आपको आर्टिकलशिप करनी पड़ती है, और जब आप कोई ऑफिस ज्वाइन करते हो तो बेटा आर्टिकलशिप में दोनों सब्जेक्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए इसका इनडेप्थ नॉलेज भी आपको होना बहुत बहुत जरूरी है। तो आ, अब आपका सवाल होगा कि सर हमें बैचेस कैसे अवेलेबल होगी, रिकॉर्डेड मोड में, लाइव स्ट्रीमिंग में, फेस टू फेस या पेन ड्राइव क्लासेस में। तो चलिए मैं आपको क्विक उसके बारे में बता देता हूं। तो यहाँ पे बेटा फॉर नवंबर 22 एग्जामिनेशन GST CA Inter के दो बैचेस आपको अवेलेबल होगी हमारे वेबसाइट पे। एक जो बैच अपकमिंग बैच है, यानी जो स्टूडेंट को फेस टू फेस क्लासेस लगाना है या लाइव स्ट्रीमिंग क्लासेस लगाना है, उसके लिए GST का बैच जो आएगा वो अराउंड ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के बीच में आएगा। यानी जनरली जो फेस टू फेस बैचेस करते हैं या लाइव स्ट्रीमिंग बैचेस करते हैं तो उनको पहले इनकम टैक्स होता है और बाद में GST होता है। तो पहले आपका अभी in the month of February income tax चालू होगा और बाद में GST स्टार्ट होगा, और GST मैं अराउंड ट्वेंटी टू ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के इन बिटवीन करूंगा ना।
अगर कोई किसी स्टूडेंट्स को यहाँ पे अभी GST से स्टार्ट करना है या GST का रिकॉर्डेड बैच यूज करना है तो आपके पास दूसरा ऑप्शन भी अवेलेबल है और वो है मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग जो मैंने अभी 15 दिन पहले कंप्लीट किया हुआ है और मई 22, आई रिपीट मई 22 एग्जाम के लिए मैंने रिकॉर्ड किया था, वो भी रिकॉर्डिंग आपके, आपको अवेलेबल है। दोनों, दोनों भी इक्वली इंपॉर्टेंट है बेटा। दो, ओके, यहाँ पे आप, आप चाहो तो एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग भी ले सकते हो, आप चाहो तो अपकमिंग रिकॉर्डिंग इनकम टैक्स के बाद आप GST कर सकते हो। नाउ अब मैं आपको ये बता दूं, एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग जो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है Vsmart Academy डॉट कॉम पे, या फिर आपके सिटी से जो नियरेस्ट सेंटर होगा हमारा या एसोसिएटेड पार्टनर होगा, आप वहां से भी बाय कर सकते हो। नाउ ये जो दोनों भी रिकॉर्डिंग में यहाँ जो अभी बैच कंप्लीट किया है, ओके, ये आपके नवंबर 22 एग्जाम को अप्लीकेबल है, या फिर आपको बाद में जो करना है तो वो भी रिकॉर्डिंग आपका अवेलेबल है। नाउ अब मैं थोड़ा अपकमिंग बैच के बारे में बता देना चाहता हूँ। जो स्टूडेंट यहाँ फेस टू फेस क्लासेस लगाना चाहते हैं या वो, वो स्टूडेंट जो लाइव स्ट्रीमिंग में करना चाहते हैं उनको ओके लाइव स्ट्रीमिंग की बैच जो है ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के इन बिटवीन स्टार्ट होगी और तब अवेलेबल होगा after completion of DT. Okay, same batch बाद में आपको ऑनलाइन डाउनलोड या यहाँ पे पेन ड्राइव मोड में भी मिल जाएगा। ओके, ये कम, आपको ऑनलाइन डाउनलोड और पेन ड्राइव मोड में भी मिल जाएगा। ओके, अगर आप पेन ड्राइव मोड में बाय कर रहे हो तो यहाँ पे फिफ्टींथ मई को आपको ये बैच अवेलेबल होगा। नाउ अब आपको कह दूं कि, अ, अगर आपको फेस टू फेस बैच लगाना है तो ये पुणे में आकर आप लगा सकते हो GST का। अगर आपको लाइव स्ट्रीमिंग लगाना है, लाइव स्ट्रीमिंग हमारे तरफ से एडिशनल फैसिलिटी होती है बेटा। एक्चुअली बैच ऑनलाइन डाउनलोड ही होता है, पर हम हमारे तरफ से एडिशनल फैसिलिटी देते हैं लाइव स्ट्रीमिंग का। तो ये केस में आपको 2.5 व्यू मिल जाता है। 2.5 व्यू कैसे? तो ऑनलाइन डाउनलोड का 1.5 व्यू जिसके बारे में मैंने आगे बात किया हुआ है, प्लस लाइव स्ट्रीमिंग का आपको 1 व्यू, ऐसे 2.5 व्यू मिलता है। एक बार फिर से कह दूं, बैच ऑनलाइन डाउनलोड या आप गूगल डाउनलोड ये भी कह सकते हो, और बैच आपको वैसे ही मिलेगा, लाइव स्ट्रीमिंग हमारे तरफ से एडिशनल फैसिलिटी होगी। लेकिन अगर आप उसको पेनड्राइव मोड में बाय करना चाहते हो तो पेनड्राइव मोड में आपको फिफ्टींथ ऑफ मई को अवेलेबल हो जाएगा। नाउ जिसकी नोट्स जो है इस बैच, अगर आप ये बैच ऑफ कर रहे हो तो इसकी नोट जो है आपको मिड ऑफ अप्रैल में डिस्पैच किया जाएगा। लेकिन ओके, अगर आपको GST अभी करना है तो बिल-, मैं तो कहूंगा बेटा कि यस, आप अभी स्टार्ट कर सकते हो, आप GST से स्टार्ट कर सकते हो, इनकम टैक्स और GST साथ साथ में स्टार्ट कर सकते हो, और या GST के बाद भी इनकम टैक्स कर सकते हो। तो अगर आपको इमीडिएट अभी GST से स्टार्ट करना है तो आप मेरी जो, अ, एग्जिस्टिंग बैच है जो अभी रिसेंट कंप्लीट हुई है वो आप ज्वाइन कर सकते हो, वो कंप्लीट कोर्स ले सकते हो जिसमें सारे लेक्चर्स अवेलेबल है, नोट्स भी आपको इमीडिएटली डिस्पैच कर दिया जाएगा। अब बेटा अगर आप ये बैच ज्वाइन कर रहे हो तो कुछ छोटी बड़ी अमेंडमेंट्स आती है तो वो भी मैं आपकी कवर कर लूंगा। ओके, यानी ये बैच के साथ साथ अगर आपके एग्जाम के लिए नवंबर 22 के लिए अगर कुछ एक्स्ट्रा अमेंडमेंट हमारे इंस्टीट्यूट ने नोटिफाई किया तो वो भी मैं कवर कर लूंगा, कुछ ज्यादा नहीं होती है, एक दो पेजेस की छोटी बड़ी अमेंडमेंट्स कवर होती है उसके अंदर। तो चलिए अब मैं आपको बता दूं कि आप ये जो बैचेस है ये, अ, हमारे वेबसाइट से कैसे बाय कर सकते हो। सबसे पहले तो आपको हमारे वेबसाइट पर जाना पड़ेगा।
Vsmart Academy dot com या फिर आप कोई भी पोर्टल से जो हमारे एसोसिएटेड पार्टनर है वहां से भी बाय कर सकते हो। ये जैसे आप हमारे वेबसाइट पे जाते हो तो आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, C A, C A, C M A, जिसमें आपको CA Inter में जाना है, सी ए में CA Inter में जाना है। चलो आप CA Inter में चले गए। CA Inter में जाने के बाद आपको यहाँ पे यस CA Vishal Bhattad, क्योंकि आप GST बाय कर रहे हो तो ये ऑप्शन लेना है, CA Vishal Bhattad. जैसे आपने ये ऑप्शन दिया तो यहाँ बहुत सारे कम्बो भी मिल जाएंगे और मैं तो आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि we smart में सारी फैकल्टीज एक्सपर्टीज फैकल्टीज है, आप we smart से group one as well as group two के सारे सब्जेक्ट्स ले सकते हो। आप सभी फाइनल लेवल की फैकल्टी है जो इंटर लेवल पर पढ़ाती है और आपको एक्सपर्टीज नॉलेज मिलेगा। चलिए अब आपको अगर GST बाय करना है बेटा तो GST में यहाँ आपको एक ऑप्शन ही आएगा, यानी जिसको अपकमिंग बैच जो है ज्वाइन करना है जो अप्रैल में स्टार्ट होगा, अराउंड ट्वेंटी से ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के आसपास स्टार्ट होगा, तो ये जो है ये अपकमिंग बैच जो है इसके लिए ये टैब मिलेगा। ये ध्यान से देखिएगा, इसके ऊपर लिखा होगा कि CA Inter GST नवंबर 22 मई 23। हाँ, जो स्टूडेंट मई 23 के लिए भी अपीयर हो रहा है वो ये अपकमिंग बैच ले सकता है। ये थर्ड वीक ऑफ अप्रैल, ये बाय मिस्टेक फर्स्ट वीक है, यहाँ थर्ड वीक ऑफ अप्रैल पे आएगा। ओके, अराउंड 120 आवर्स का होगा नाउ। लेकिन को, अगर कोई स्टूडेंट्स को जो अभी एग्जिस्टिंग बैच रिकॉर्ड हुआ है वो बाय करना है तो नीचे थोड़ा स्क्रॉल होके आ सकता है, और जब वो नीचे स्क्रॉल होके आएगा तो यहाँ पे, हाँ नीचे जब आएगा तो उसको इस तरह का दिखेगा, CA inter GST regular inter course for May 22 and November 22 examination. Okay, जो बैच स्टार्ट हुआ था दिसंबर में और अभी 10 दिन पहले एंड हुआ है, तो ये जो है ये भी 120 आवर्स का है और ये बैच आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। तो ये भी बहुत अच्छा प्लानिंग है कि फटाफट आपने अभी GST कर लिया या इनकम टैक्स के साथ GST कर लिया और सिलेबस फटाफट कंप्लीट कर लिया। अगर आप इनकम टैक्स के साथ या GST से स्टार्ट करते हो, ओके, तो नाउ आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल एक अलग ही आ, मुकाम पे पहुंचती है, तो आप यहाँ बाय कर सकते हो। तो इस तरह से आप लिस्टिंग में दो लिस्ट मैंने आपको बता दी है। ओके, तो आप केयरफुली देखना। ओके, यहाँ पे ये जो बैच होगी ये नवंबर 22, सॉरी मई 22 और नवंबर 22 के हिसाब से होगी और ये एग्जिस्टिंग लेक्चर आप बाय कर सकते हो। तो चलिए मैं वापस आता हूँ बेटा यहाँ पे। Now CA inter GST CA inter, मैंने जैसा देखो आप बहुत सी बार देखते हो बेटा कि आ, यहाँ पे आ, जो है, यस ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे जो है बहुत से जो इनकम टैक्स के साथ GST पढ़ाते हैं, जैसे we smart की एक खास बात है, जैसे मैं स्पेशली GST पढ़ाता हूँ, या मेरा पूरा फोकस GST होता है और आपको पूरा एक्सपर्टीज नॉलेज जो है GST का मिलता है। लेकिन बहुत सी बार आप कहीं देख सकते हो कि GST 50 आवर्स में पढ़ाया जा रहा है, CA Inter पे GST 60 आवर्स में पढ़ाया जाता है। तो बेटा ओके, मैं आपको सच कहूँ तो GST का एक आपको इनडेप्थ नॉलेज होना बहुत जरूरी है, जो आपको प्रैक्टिकल लाइफ में स्पेशली प्रैक्टिस में बहुत काम में आता है। इसलिए मेरा कोर्स भी GST का जो है अराउंड 85 टू 90 आवर्स में हमारा कंसेप्चुअल कोर्स कंप्लीट हो जाता है, जिसके साथ मैं बहुत से प्रॉब्लम्स कोर्स के साथ साथ सॉल्व करवाता हूं। लेकिन मैं यहां पे आपकी एडिशनल प्रैक्टिस लेता हूं 30 टू 35 आवर्स की, क्योंकि बहुत सी बार हमारा सिलेबस जब कंप्लीट हो गया तो स्टूडेंट्स को एक सवाल होता है कि सर एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, स्पेशली CA Inter लेवल पे, क्योंकि आपने जो फाउंडेशन एग्जाम किया है कुछ आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस थे, कुछ आपके राइटिंग में क्वेश्चंस थे, लेकिन CA Inter पूरा राइटिंग में आपको होता है। तो वो केस में यहाँ पे आ, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। एग्जाम में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कैसे आते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस कैसे आते हैं, इस पे प्रैक्टिस होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट के साथ अगर आपकी एडिशनल प्रैक्टिस हो जाए तो आपकी सब्जेक्ट में बहुत ग्रिप आती है। इसलिए कोर्स तो वैसे, वैसे 85 टू 90 आवर्स का ही है, लेकिन मैं 30 टू 35 आवर्स एक्स्ट्रा लेता हूँ जो एडिशनल प्रैक्टिस, जिसमें मैं क्या करवाता हूँ, हमारा क्वेश्चन प्रैक्टिस क्वेश्चन बैंक होता है, अराउंड 500 क्वेश्चंस उसमें कवर होते हैं। ये 500 क्वेश्चंस में पूरे पास एग्जामिनेशन क्वेश्चंस, आरटीपी के क्वेश्चंस, मॉक टेस्ट पेपर के क्वेश्चंस सारे यहाँ पे लिए जाते हैं। और ये सारे क्वेश्चंस ओके मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ कि प्रेजेंट कैसे करना चाहिए। अगर एक क्वेश्चन 3 मार्क के लिए आए तो उसको प्रेजेंट कैसे करना चाहिए, वही क्वेश्चन 6 मार्क्स के लिए आए तो कैसे एक्सप्लेन करना चाहिए। इसलिए ये एडिशनल प्रैक्टिस के 35 आवर्स हमारी आत्मा होती है। भाई कॉन्सेप्ट तो पढ़ लिया हमने, पूरा डिस्कशन तो कर लिया, पर अल्टीमेटली हमें जाके एग्जाम में लिखना है, तो ये हमारी आत्मा होती है। तो ये इस पर प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है और मैं अराउंड 500 क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करता हूं। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात आपको ये बता दूं कि यहाँ पे बेटा नीचे डिस्क्रिप्शन में ध्यान से सुनिएगा, नीचे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, Telegram link मिलेगी। वो Telegram link एक, जैसे मैं GST मेंटोर Telegram link कहता हूं, वो Telegram link में जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं, सॉरी बेटा कुछ प्रॉब्लम आ गया था, जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं या जो अभी बैच कंप्लीट हुए एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है, ये स्टूडेंट्स आपके मेंटोर बनेंगे और आपको सारी जानकारी देंगे कि भाई GST में पढ़ना कैसे चाहिए, चार्ट्स कैसे बनाना चाहिए, ये जो हम एडिशनल एक्स्ट्रा प्रैक्टिस लेते हैं वो कैसे आपने सॉल्व करना चाहिए। तो आप उनसे सब कुछ पूछ सकते हो और यस मेरे क्लास का फीडबैक भी आप उनसे ले सकते हो। ओके, वो जरूर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। और GST नहीं, अदर सब्जेक्ट की भी आपको इन, आ, कोई इंक्वायरी करना है तो वी स्मार्ट में जितने भी सब्जेक्ट है अगर आपको इंक्वायरी करना है तो उससे रिलेटिव भी आप उनसे पूछ सकते हो, वो आपके मेंटोर रहेंगे और आपको पूरा गाइड करेंगे कि कैसी पढ़ाई करना चाहिए। सो दोस्तों वो Telegram link जो मेंटोर की Telegram link होगी वो जरूर ज्वाइन कीजिएगा। साथ साथ में ओके आपके लॉगिन में जब आप कोर्स बाय करते हो तो आपके लॉगिन में आपको जो है आ, हमारे बैच का एक Telegram link होगा, तो हमारी दो Telegram link होगी, हमारे बैच की Telegram link स्पेशली वो बनेगी, as well as okay mentor की Telegram link वो जरूर ज्वाइन कीजिएगा, आपको बहुत हेल्प होगा। वो स्टूडेंट्स अपने चार्ज भी आपके साथ शेयर करेंगे, उनकी स्ट्रेटेजी भी आपके साथ शेयर करेंगे और आपको प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि आपके पास 8 महीने है और ये 8 मंथ्स में आपने कैसा दोनों ग्रुप को कंप्लीट करना चाहिए, कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए, इसके लिए वो परफेक्टली आपको गाइड करेंगे। ओके सो आई होप आपको बेसिक जानकारी सारी मिल गई होगी। और जो एक कंफ्यूजन है कि सर ओके हमने अपकमिंग बैच ज्वाइन करना चाहिए या हमने यहाँ पे एग्जिस्टिंग रिकॉर्डेड सेशन बाय करना चाहिए, तो मैंने आपको बताया दोनों इक्वली इक्वली यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आप दोनों में से कोई भी बैच ले सकते हो। हाँ, uh, मैं इससे रिलेटेड मैंने थोड़ा और एक वीडियो रिकॉर्ड किया है और वो जो वीडियो है यहाँ आपको uh, हमारे वेबसाइट पे, जैसे जब आप हमारे वेबसाइट पे जाओगे, लेट्स टेक एग्जांपल, आप ये कोर्स बाय कर रहे हो, आप ये कोर्स बाय कर रहे हो, इस पे आपने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ तीन टैब आएगी, कोर्स इंट्रो जो मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और डेमो लेक्चर। डेमो लेक्चर में लेक्चर जीरो जीरो जरूर देखिएगा, और ओके वो लेक्चर देखने के बाद एक आप डिसीजन ले सकते हो कि कोर्स कैसे बाय करना है, क्या करना है। पर ओके मेरे ये वीडियो के बाद ये डेमो लेक्चर में लेक्चर जीरो जीरो आएगा जो कंप्लीट इंफॉर्मेशन देगा, information about subject, information about login. आपने हमारे कोर्स बाय करने के बाद आपको लॉगिन कैसे मिलेगा, आपको कौन सा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, उसके बाद में आपका इंस्टॉलेशन कैसे करना है, प्लेयर सेटअप कैसे करना है, ये complete A to Z information आपको मिलेगी, जो बड़ा इंफॉर्मेटिव वीडियो है और वो आपको डेमो लेक्चर में लेक्चर जीरो जीरो में मिलेगा, वो जरूर देखिएगा। और सेम लिंक आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन कॉलम में मिल जाएगी। आई रिपीट, ये इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन कॉलम में भी सेम लिंक आपको मिल जाएगी, वो भी वीडियो आपने जरूर देखना है। That's complete information okay about the course. हाँ, अगर आप हमारे वेबसाइट में इस वीडियो को पॉपअप में देख रहे होगे, क्योंकि जब आप बाय करते हो तो ये वीडियो पॉपअप में आता है, तो ये पॉपअप में देख रहे होगे तो ऊपर एक यहाँ पे कुछ टेक्स्ट चल रहा होगा, यानी इस वीडियो का नाम टेक्स्ट चल रहा होगा, उस पर डबल क्लिक करना। डबल क्लिक करते ही आप यूट्यूब पे लिंक हो जाओगे और यूट्यूब पे लिंक से उसके डिस्क्रिप्शन में आपको GST मेंटोर्स की Telegram link मिलेंगी जो आपके सीनियर रहेंगे, और साथ साथ में आपको जो है यहाँ पे ये जो मैं डिटेल्स दी है about the lecture, complete information, उसका भी वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बेसिक इंफॉर्मेशन मिल गई है, ये लिंक्स जरूर देख लेना और आपने Telegram link भी जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आपका और मेरा कम्युनिकेशन का मीडिया जो रहेगा वो Telegram link ही रहेगा। So thank you, thank you to all of you, all the best. आप यहाँ पे जो भी डिसीजन लेते हो, अपकमिंग बैच या फिर ऑलरेडी रिकॉर्डेड बैच जो अभी रिसेंट रिकॉर्ड किया है, दोनों भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। आप दोनों में से कोई भी बैच देख सकते हो। थैंक यू बेटा।